नमस्कार बिहार पर बिचार की शंकला में आज बिहार में जो नशाबंदी चल लही है क्या वह जायज है? तब जबकि पूरे देश में गुजरात को छोड़के नशा सराब का खुला हुआ है चाय कौफी नसे में सामिल नहीं है गांजा जो साधिमा दोरा लिया जाता है और जिसको विजय कहा गया है भारत में गांजी का महत वह नार्कोटिक्स की सबसे बड़ी स्रेणी में बंद है इस पर विचार बहुत जरूरी है इस चुनाओ के दोरां कि क्या नशाबंदी जरूरी है? क्या बिहार जो नशाबंदी करके कुछ वरस चल गया है और वहीं जब कोरोना में सारी दुकाने बंद हुई और भारत सरकार जिसके पीछे बहुत बड़े एक प्रुवत वर्क का कहना है कि नशा खराब है लेकिन सरकार ने हत्यार डाल दिये और सराब की दुकान खुल दी गई जिस दिन सराब की दुकाने खुली उस दिन कई-कई जगए 400-500 मीटर की लंबी लाइन भी लगी सरकार बना सराब खुले नहीं रह पाई कि इसके टेक्स से सरकार चल लए बड़ा अजीव है एक तरफ आप सिगरेट के पैकेट पे टीवी का फोटो बनाते हैं गले का टीवी तमाम चीजों का खैनी पे फोटो लगाते हैं सराब पे दो अक्टूबर और बाकी जगए सराब बंदी की बात करते हैं और फिर सराब खोलते हैं और GST कलेक्शन में सबसे उपर सराब की विक्रीद दिखाई देती है तो ये दिवालियापन है सरकार का और ये भारत ही नहीं पूरी दुनिया में है कि आदमी क्या खाए, क्या पहने, किस से साधी करे ये सरकार के मुत्य हैं क्या या ये ब्यक्ती, परवार और समाज के मुत्य है जीवन के लिए हवा चाहिए, पानी चाहिए, खाना चाहिए और बहुत सारे कहते हैं कि एक नसा भी जरूरी है हमारे एक मित्र हैं, हमने उनसे कहा कि जीवन में जीने के लिए एक नसा बहुत जरूरी है और वो एक ऐसे धर्म को बिलॉंग करते हैं जहां नसा बंदी है तो वो हमसे बहस किये के नहीं आप गलत बोल लाए है दूसरे दिन आये और बोले हम सोचते रहे कि नरेंज इतने तागत से कैसे बोल ला है कि एक नसा जीवन में जरूर यह और फिर मैंने पाया कि मुझे जब हाथ में नोट मिलते है और सोना आता है तो मिझे एक नसा सा आता है कुछ ग्यानी जन जैसे रामकिष्न परमहंस जीवन चलाए रखने के लिए एक नसा जो खाने का है वो पाले रहते हैं वो कहते हैं सिर्फ खाने से नसा मिलता है और कुछ लोगों के लिए जीवन इतना बोजिल हो जाता है कि सौने के लिए नसा चाहिए तुम हॉस्पिटल में देखोगे कि कई पेसेंट जिनको नीद नहीं आती है डाक्टर कोशिस करता है कि इसको नीद आ जाये तो ये बच जाएगा और उसको नसा देते हैं तो जीवन इतना बोजिल हो गया है कई लोगों का कि उनको नीद नहीं आती तो वो एक नसा कर लेते हैं अब द्यक्ति को नीद आये ना आये ये सरकार के नेड़ण है क्या ये बहुत अजीब चीज़े हैं ऐसे में सही क्या है, गलत क्या है, इस पर ग्यानियों की राय क्या है, इस पर थोड़ी चर्चा जरूरी है उस चर्चा के पहले मैं अपना मत कह दूँ कि मैं आने वाले समय में अगर पूरे भारत में नसाबंदी के द्वारा सराबंदी नहीं है तो सिर्फ बिहार में इसको रखने से कोई फाइदा नहीं है, क्योंकि इसकी सीमाएं नेपाल से खुली हुई है, चत्तिसगर्ड, जारखन, उत्तर प्रदेश से खुली हुई है, पश्ट पंगाल से खुली हुई है तो लोग सटरडे संडे और जो एक छोटी सी चीज है उसको तसकरी, तमाम चीज़ों का नाम देके अब रात में सामिल करने के कोई जरूवत नहीं है पुलिस की कमाई बढ़ाने की जरूवत नहीं है और कुछ ये कहते हैं कि लोग परवारों को पैसा नहीं देते हैं, सराव मोड़ा देते हैं तो हकीकत ये है कि पहले 300 रुपे कमाते थे, 60 रुपे की सराव पीते थे और 240 रुपे घर देते थे सराव बंदी के बाद वही सराव 80 और 100 रुपे की मिलने लगी है खुली मिलती, अब वो 220 या 200 रुपे ही दे पाते हैं तो जिसके भले के लिए सोचा उसका नुक्सान और हो गया क्यों सराव तो खुला मिल लगी और सराव से बड़े नसे अगर आप विद्ध्यालेओं में जाओ, जहां पड़ाई नहीं होती है पार्कों में जाओ, जैसे मैं सीता मड़ी के पार्क में 12 दिन बैठा और वहां बच्चे देखे, तो वो डाइलूटर, कैप्सूल, इंजेक्शन और ऐसे कौन-कौन से छोटे-छोटे नसे हैं, जिसमें बैनाड्रिल है, कप सेरेफ्स हैं, ये सारे नसे बच्चों में चल रहे हैं ये ज़्यादा घातक है, उनसे पूछवा तो सराव कैसे देते हो, बोले पैदल पैदल ले जाते हैं तो जैसे रईस फिक्चर में तुमने देखा होगा, कि बच्चे सराव ले जाते हैं, बिहार में अभी बच्चे सराव ले जा रहे हैं और एक बार आदत पढ़ रही है, तो खुद भी किसी ना किसी तरह का सराव नहीं है, तो छोटे-छोटे नसे, उनका सेवन जारी है प्राफिक का अडेक्शन हो गया है, सोसल मीडिया का अडेक्शन यह और खतरनाक शुरू हो गया, तो बिहार में और पूरे भारत में एकांगी चीज़ों से नहीं चलेगा, समग्रता से चीज़ों पर सरचा जरूरी है, तो जैसा मैंने कहा, कि आने वाले समय में प्रयास कर हुआँगा, कि बिहार में यह थोड़ी बहुत नसावंधी नहीं हो, भारत में अकेले बिहार और गुझरात में नहीं हो, हो तो पूरे देश में हो, नदो पूरे देश में चले, गाजे पर प्रतिवंद हटे, चाय और कॉफी जो बहुत बड़े नसे के रूप में उभरे हैं डिल्ड सव बरस में जिसको लोग नसा नहीं मानते हैं उस पर बचार जरूरी है तो जब हम ग्यानियों से पूछते हैं कि कौन सा नसा ठीक है, कौन सा खराब है तो ग्यानियों कुछ कहते हैं कि सारे नसे खराब है कुछ ग्यानियों कहते हैं कि जो जीवन चलाने के लिए जरूरी हो और जो जीवन के बोज को दवाने के लिए जरूरी है, वह नसा ठीक है कुछ ग्यानियों कहते हैं कि जिसमें खुद का नुकसान हो परवार का नुकसान नहीं हो वो कम नुकसान दे है जिसमें आपका नुकसान हो और परवार का नुकसान हो वह ज्यादा बड़ा नशा है जिसमें समाज का नुकसान हो वो और ज्यादा बड़ा नशा है और जिसमें पूरी प्रगर्ती का नुकसान हो वो सबसे बड़ा नशा ह वह कहते हैं कि गांजा पिया, सिगरेट पिया अगर आप किसी पे धुआ छोड़ रहे हो तो दिक्कत की बात है अगर अपना पी रहे हो और धुआ आस्मान में छोड़ रहे हो तो इतने धुए हैं इससे किसी को नुकसान नहीं होना सराब पीके सो जाते हो, किसी को नुकसान नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है गांजा पीके सो जाते हो, कोई दिक्कत की बार पी लेकिन अगर चाय कॉफी पीते हो, इससे गौ माता को दिक्कत हो रही है इससे जो पेड़ कटके चीनी का उत्पादन, चाय पत्ती का उत्पादन, गायों के लिए घास का उत्पादन, अद्रक का, इलाइची का उत्पादन के लिए जो पेड़ कटे हैं, इससे गाय माता को, गंगा माता को, धर्ती माता को नुकसान पहुचा है। यह ज़्यादा गहतक है और सबसे ज़्यादा गहतक जो दुहा आता है भारत में जो सोना है उसको कनक बोलते हैं और जो धदूरा है उसको भी कनक बोलते हैं वह कहते हैं कि धदूरा खाने से बोड़ा जाता आदमी पागल हो जाता नसे में आजा और सोने के सिर्फ पाने से आदमी पागल हो जाता नसे में तो सबसे बड़ा जो दुनिया में नसा है वो सोने का नसा हो गया वो पैसे का नसा हो गया इस नसे ने देश के देश वरवात किये हैं और ब्यापारी वर्ग जो पैसे की होड में हैं और बाकी होड में हैं ए नसा सबसे ज़्यादा खराब है तो सादू कहते हैं जो छोटा नसा हो वह चलेगा जो बड़ा नसा है वह दिक्कत का है तो उन नसे में चुनाव जरूरी है कुछ ग्यानी कहते हैं कि देश काल परिष्थिती के हिसाब से किया गया नसा कुछ थे और परणाम भगवान पे छोड़ दू अगर समाज में जहर है और मन्थन करोगे तो जहर निकलेगा तब बहज सिब का एकजामपर देते हैं अगर बहज नसा नहीं करते जहर नहीं पीते तो दुनिया बरबाद हो जाती तो वो नसा लोग पीखते हैं और तुम देखाओगी कि जो इतना बड़ा नसा होता है उसमें साप भी आसपास डोलते हैं सिब जी के भारत में भी विसकन्याओं का चलन था उन्हें साप के काठने से भी नसा नहीं होता था वो नसे की पराकास्टा है और एक दूसरी पराक पैसे की है तो इन चुनाओं में हमें क्या जरूरी है क्या जरूरी नहीं है यह चर्चा बहुत जरूरी है बिहार में हम चाहेंगे कि समाज यह निरने करें सरकार यह छोड़ें भारत में हम चाहेंगे कि सराब के सिगरेट के टेक्स से सरकार चलती है तो जैसा पैसा आएगा उस तरह का परणाम होगा अगर पैसा गलत मद से आ रहा है तो परणाम ठीक नहीं ही हो सकता है तो सरकारों को चाहिए कि वह इस पर टेक्स बंद करें इसको समाज की जुम्मे छोड़े आप गोवा चले जाएं वहाँ सवेरे साथ वजे से दूसरे किराने की दुकाने खुलती है और सराब की खुलती है उनसे पूछा भाई आप क्यों सवेरे खोले हुए सराब के तो लोग साम को पीते तो उन्होंने कहा कि अब मेरा धंदा नहीं है और लोग पीते ही थोड़ी ना है ले भी जाते हैं बहाँ पे आप देखोगे कि बेतर तीबी से लोग सराब नहीं पी रहे है जिसको पीना है वो THोड़ा बहुत पीता है सो जाता है आदिवासी इलाके में आप जाएं तो वहां महलाएं भी सराब पीती हैं एक चावल की, एक महुआ की, महुआ की मीठी होती है और उसमें बहुत सारी जड़ी बूटियां वो मिलाते हैं तो वह ताकत भी देती है, वह दिनवर की ठकान से जो मानसिक वेथा हो गई उसको सिथल करती है और वो आराम से सो जाते हैं आप घरों में देखेंगे, कि आदमी नसा करता है तो घर में जब पती पत्मी का जगड़ा होता है तो जगड़े होने के बाद आदमी सराब पियेगा और सो जाएगा और तें सामानेता नसा नहीं करती हैं तो वो चलाती रहेंगे आदमी सवेरे तरोत आजा हो कि फिर से काम पर चला जाएगा और तें फिर तेशल लाती रहेंगे और वो पागल हो जाएगे और तो उनको जो नसा है वो कपड़े का और सोने का जो रोज हो नहीं सकता तो भारत में तुम देखोगे कि मानसिक रोगों में महलाओं की संख्या जादा है क्योंकि उनमें नसा कम है तो एक नसा जरूरी है जितना हलका हो उतना अच्छा जिससे उत्तेजना ना फैले बजाए उत्तेजना सिथिल हो वह अच्छा तो लोग कहते हैं कि गांजा सांती गलाता है दारू कांती लाती है जितना सड़ा गला नसा होगा उतना उत्तेजना पैदा करेगा जितना प्राकरतिक बनस्पतिक नसा होगा वह उत्तेजना को कम करेगा वह अच्छा है और देशकाल के इसाफ से जैसे बर्फीला अलाका है, रेगिस्तान है, जंगल का अलाका, इसके इसाफ से थोड़ा नसा परवर्थित होता है जहाँ बानस्पतिक है ही नहीं प्रकृती में रहना जिक्कत है, वहाँ थोड़ा सड़ा का अलाका नसा चल सकता है, जिक गर्मी देगा, अन्यथा जिन्दा रहना मुस्किल हो जाएगा तब नसे में इस्थान समय काल का भी ध्यान रखना जरूरी है, लेकिन महत्पून यह है कि हम नसे से सरकार चलाना बंद करें, नसे के पैसे से सरकार चलाना बंद करें, अड़टाइजमेंट नहीं है नसे का, लेकिन तब भी आप देखोगे कि सोडा का ये क्या है, ये मजाक है और चाय का बग्यापन चलए लाग्मझा नसे में नहीं है लेकिन मेरे देखें चाय कोफी ये सबसे बड़े नसे हैं इसको समाज में कम करने की जरूरत है, भलतु के प्रुचन देने की जरूरत नहीं है और text के बारे में एक नई सोच की जरुवत है जो पूर्व में हमने कहा कि समाज सरकार में कारों का विभाजन हो, text का विभाजन हो, उसके साफसे चीज़ें चलें तो अंत मैं यह कहना चाहूँगा, बिहार के लिए कि सरकार इन मोह माया से उपर उठे और ये समाज जंदा के लिए छोड़ दे और हम चाहेंगे कि इसके पैसे सरकार ना चले, किसी के दुखदे के किसी की बैठावें जैसे डाक्टरी का पैसा हैं, ये सब गलत परनाम लाते हैं बकीली का पैसा, नशे का पैसा, डक्टरी का पैसा यह दुख से दूसरों को परिशान करके आते हैं तो इसे सरकार भी चल दे सरकार सिधे सिधे पैसे से चल दे और महत बुनग वात यह है गांजे के लिए कि बिहार सरकार के एक सीनियर मंत्री भी गांजा पीते हैं भारत के एक पूर प्रधान मंत्री भी भांग खाते थे और भी कई लोग नसा करते हैं तो ये दो तरफाद दो मुहा चीजें नहीं चलती कि व्यक्तिकत क्या है और सामाजी क्या है तो हम पुना कहेंगे कि हम गांजी को खोलेंगे सराब को समाज की जुम्मे छोड़ेंगे और टेक्स कलेक्शन इस पर समाज की जुम्मे छोड़ेंगे सिगरेट का भी टेक्स नहीं लेंगे गांजा तमाखु की पैदावार करने के लिए इजाज़त देंगे लोग अपना नसा पैदा करें चलम होके चलें इसके हम पुर्जोर कोशिस करेंगे तो नसे पे एक नए आयाम की जरूरत है क्योंकि पंजाब हम देख चुके है सिक धर्म में नसा की मना ही है लेकिन पूरी कौम बरबाद हो गए चाहिए पाकिस्तान का नाम लो किसी दूसरे मुल्क का नाम लो हेरोईन, कोकीन, हजीज ये इंटर कंट्री चीजें चलती है तो मिलिटरी भी जाहरे सामिल होती होगी अमेरिका में अफगानिस्तान में जो आक्रमन के बाद महा सरकारें बनाई चले अफीम की खेती और भासीस की खेती अफीम और गांजे की खेती तीन गुना बढ़ गई आज अमेरिका ने गांजे की खेती को हरी जंडी दिखा दिये तो भारत में इस पर चल्चा हो और ये बिस्तार पर चीजा हो जतना कहा वह है मेरा मतलब है, I mean it और मेरी पूरी कोशिस रहेगी कि इस पर काम धन्यवाद